मेरा नमस्कार। आज की मेरी लॉन्ग टर्म पिक है Sterling and Wilson renewable energy 673 674 के करीबन ट्रेड आ रहा है स्टॉक। स्टॉक इंडस्ट्रियल सेक्टर को बिलोंग कर रहा है। स्टॉक ने रिसेंटली मई महीने में एक आठ सौ एट ट्वेंटी एट का हाई बनाया था। उसके बाद पिछले दो तीन महीने से स्टॉक एक करेक्शन मोड में है। रिसेंटली स्टॉक ने अभी अपना जो 61.8% रिट्रेसमेंट फिबोनाची लेवल था वो भी रिटेस्ट किया था, तो और वहां से एक अच्छा खासी रैली देखी हमने रिसेंटली। स्टॉक जो उसकी लंबी अवधि की मूविंग एवरेज है 200 दिन की, उसके ऊपर लगातार ट्रेड कर रहा है। इमीडिएट बेसिस पे स्टॉक का जो सपोर्ट है वो करीबन 620 से 625 के करीबन है और स्टॉक का जो बेस है वो करीबन 580 के करीबन है। स्टॉक करंट भाव पे काफी अट्रैक्टिव लग रहा है फ्रॉम लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव और रिस्क रिवॉर्ड काफी फेवरेबल है। uh, ये स्टॉक में बाइंग मोमेंटम पिकअप होगा अगर ये स्टॉक अपना जो इमीडिएट बेसिस पे रेजिस्टेंस 700 और 720 का निकालता है तो एक जोरदार बाइंग मोमेंटम आ सकता है स्टॉक में, तो उसके ऊपर आप और पोजीशन भी ऐड कर सकते हैं। तो ये जो स्टॉक है हम करंट भाव पे डिप में खरीदारी करने की राय दे रहे हैं फ्रॉम वन ईयर पर्सपेक्टिव। इसमें आपको स्टॉप लॉस लगाना है 599 का और इसका जो पहला लक्ष्य रहेगा वो 750 का रहेगा और दूसरा लक्ष्य रहेगा वो 825 का रहेगा, विच इज अप्रोक्सीमेटली 20 से 22% अपसाइड है फ्रॉम द करंट लेवल्स।
20 से 22% की अपसाइड के लिए खरीदारी करिए Sterling and Wilson, ये है राय।